आग्रा कॉलेज के सवागार में वेश्व स्वास्त दिवस्त पर एक जागरुक कारकरम का आउजिन किया गया जिसमें चिकिस्कोनी छाच्छात्राओं को स्वस्त रहने के तरीके बताए साथ रगदान के लिए छाच्छात्राओं को प्रिद किया गया जागरुक कॉलेज के सभागार में विश्व स्वास्त दिवस पर एक जागरुक कारिकरम का आयुजन किया जिसमें चिकित्सिकों ने छात्र छात्राओं को स्वास्त रहने के तरीके बताए, साथी रक्तदान के लिए छात्र छात्राओं को प्रेरित किया जागरो कारिक्रम में जिला स्वास्त विभाग के अधिकारी, डिस्टिक होस्पिटल के अधिकारी और आगरा कॉलेज के छातर छात्राओं ने कारिक्रम में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया मेनार में टॉक बच्चों के लिए प्रस्तित करने के लिए आज ही के दिन 75 वर्ष पहले वर्ल्ड हेल्थ और इसको मनाता है इसको प्रचार करता है इस बार की थीम है हेल्थ फॉर और अल हम लोग चाहते हैं हेल्थ की सुवधाएं तो अपलब्ध हैं लेकिन यूनिफॉर्म नहीं है होमोजिनिस नहीं है इंडिया में अगर आप देखें शेहरों में 20-25% पॉपलेशन है और गावों में 80% पॉपलेशन है लेकिन हेल्थ की सुवधाएं सब शेहरों में कंसेंट्रेटर हो गई हैं 80% फैसलिटीज शेहरों में 20% गावों में हैं तो uniformity नहीं है, health for all नहीं मिल पा रहा है, गाफ के लोगों को 100-100 km ट्रेवल करके शहर में आना पड़ता है, इसमें सबका सहयोग चाहिए है, NGOs का, doctors का, organizations का, अइन सबसे बड़ा काम है, government का, तभी ये सुविदा चाड़ तरफ पहुच पाएगी, तभी health for all का target पूरा हो पाए में विश्व स्वास्ते दिवस पर जागरुक कारिक्रम में जिला स्वास्ते विभाग के CMO डॉक्टर अरुट श्रिवास्तव, District Hospital के CMS डॉक्टर अनीता शर्मा, डॉक्टर प्यूज जेन और आगरा कॉलेज के सभी प्रोफेसर और प्रिंसिपल डॉक्टर अनुराख शु अजी प्रोगाम कराया जा रहा है और यह 75 में बर्सकाट है और इस तरह के प्रोगाम समसब के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि हम लोग कर लाइपिस्टा इतना चेंज हो गया है कि हम लोग अपने बैसे इतने सारे काम होने की वेश्व समय निकाल पाते हैं तो इस तरह के कि वेश्व से हमारे अंदर एक अवेर्नेस आती है आज कि कल को कल को हमारा डबलू एचो का स्थापना हुई थी उस अवसर पर वर्ल्ट हेल्ट के हम लोग साथ अप्रयर को आयुजित करते हैं उसके उपलक्ष में आज हम लोग एक अवेर्नेस की तरह गोस्थी जिसमें हम एक प्रयास है कि जो हेल्ट के लिए मेरा अब लोग का जो अवेर्नेस है उसको बढ़ाना अपनी उन बेहिवियर्स को जिन से हम स्वासलाब कर सकते हैं अपनी इम्मिनिटी को बढ़ा सकते हैं उसके बारे में विचार करना जागरुकारिकरम के अंतरगत रक्तदान शिवर का भी आयोजन किया गया जिसमें आगरा कॉलेज के चात्र चात्रा उन्हें बढ़ चड़कर हिस्सा लिया आज हमने आगरा कॉलेज के अडिटूरियाम में वर्ल हेल्थ के ऊपर एक सेमिनार यहां पर हमने रखा हुआ है सौास्खबागा और इसके साथ हमने बलट डोनेशन केमप यहां पर लगाए हुआ है और एक केमप हमने बलट सुगर और ब्लट सुगर और बियमाई मुझे लगता है बहुत ही बर्निंग तीम है आज कल के परवेश में जब कोवेट जैसी पेंडेमिक से मुझे निकल के बाहरा चुकी है उस टाइम पे स्वास्त की प्रयात्मिक्ता पृतिक हम आगरा कोलेज के सभादारा की सभागार सब्सक्राइब इस पर एक function हुआ है तो इसमें अलग-अलग रखता थे और हमारे मुख्यती थी जो थे D.K. हजरा साथ थे और हमारे CMO साथ थे और जिलास किताल से मैं हूँ और लेडी लायल से भी मैदम थी और अच्छा इंटरेक्शन रहा चिकत सकोने चातर चातराओं को रक्तदान करने के फायदे बते साथी रक्तदान करने से किसी जरुतमन इंसान की मदद की जा सकती है इस पर भी चिकत सकोने चातर चातराओं को जागरुक किया C News के लिए लक्षमी राज सिंग की रिपोर्ट